और अब आडम्स एमप अगली गेन का सामना करेंगे शेशी जैसवाल बारा ओर के बार डेड़ सो रन पे दो विकेट ऑन साइट पर इस गेन को दखेला सिंगल यहाँ पर मिलेगी लेकिन जो भी दर्शक हमारी इस मैच को देख रहें दोस्तों बहुत बहुत प्यार और धन्यवाद सभी दर्शकों का मकाबनी को फड़ा पर से लाइक करते जाएए नए लोग जो भी आ रहें चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना सूरिया तयार एगली गेन का सामना करने के लिए 27 गेन दोए 58 रन पे सूरिया बल्ले बाज़े कर रहे है इस बार गेन को गैप में दखेला जरूर है एक और सिंगल वाँ पर मिलेगी 152 ओ ये कमाल की टाइमिंग है भाई साब इस शॉट का कोई तोड नहीं फुल टॉस गेन टीर रिवर स्विप शॉट केरा ये शे चुचा है इसमाल ने और गेन सीधा सीमार एका के पार चार रनों के लिए तरह और नस्दीक से देखेंगे इस शॉट को फुल टॉस गेन और कितनी खूबसूरत तरीगे से वो आज गाप को पिक कर रहे है ये शेशु जैस्वाल ये देखिए बहुत पहतरी शॉट ही है 156 रन पर दो विकेट टारगेट 251 रनों का भारत के लिए और यहाँ पर विकेट बड़ा शॉट लगाने की कोशिश कर रहे थे स्टंपिंग आउट इस राज जटका भारत ये टीम के लिए लग चुका है एक और अक्रामिक शॉट लगाने की उनकी कोशिश थी लेकिन बहुत तेज विकेट कीपिंग पीछे और कोई मौका ने इनके पास क्रीस के अंदर वापस आने का चलिए बहुत बड़ा जटका ये क्योंकि सैड बल्ले वास्ते ही है ये शॉट जैस्वाल जाना होगा इनको पहलों देखें विकेट कीपिंग इतनी तेज हुई है पीछे इनका बल्ला हुआ में था हुआ में नहीं क्रीस के पीछे थे वो कि देखिए बिल्कुल उपर ही था इनका बल्ला वापर जाना हो गए शेचु जैस्वाल ने बना है सत्तावन 156 पे तीन भारत और अब रिशा पंत अगले बल्लेबाद एक सोचे का इनका स्ट्राइक रेट है पहुत ही यह भी विस्पोटक बल्लेबाद के लिए चाहने जाते हैं अगली गेंट दो गेंडे बची सोवर में अभी तक छे रन इस ओवर में आ चुक है इस ओवर की पांच्चु गेंट अब लेकिन सोव से भी कम रनों के आवशक्ता है अगर भारत को यहां से मैच जीतना है खारत बना वास्ट्रिलिया वंडे इंटरनाशनल मैच आप देखरें क्रिकेट 24 के गेंप्ले में सुर्य कुमार याद हो अगली गेंट का सामना करने के लिए तयार और यह बढ़िया कवर एक और सिंगल ओवर की समापती 13 ओवर के बाद 188 पे तीन तेरा ओवर का खेल समापत हो चुका है 188 रन तीन विकेट के नुकसान पर भारत है स्कॉन अगर यहां पर अब गिन बाजी करने के लिए आ चुक है तो यहां से जो हम रन रेट की बात कर रहे है की रिक्वार रन रेट तो बिल्कुल नेचे तीन विक्टे जा चुके इसके बाद बल्लेबाज करने के लिए जो है रिंग कुसिंग एक मात्र बल्लेबाज मौजूद है लेकिन मुझे लगता कोई दिक्कत होगे यहां पर एस्टान अगर ये भी थोड़े से महंगे साबित हुए आज तीन विक्टे गई है बड़े शॉट लगानी की कोशिश कर रहे थे खिलाडी और उनी के चक्कर में ज्यादतर विक्टे गई है चले इस ओवर की पहली गेंद तेरा ओवर के बाद 158 रन पे चार विकेट सूर्य कुमार यादवन 30 गेंदे 60 रन पे बल्लेबाज कर रहे इस ओवर की पहली गेंद उठाके मारा है सूर्य कुमार यादवने गवर के उपर से 6 गनों के लिए काफी जल्दी यहाँ पर मैच को खतम करना चाहिए सूर्य कुमार यादव क्या शॉट मारा है यह बहुत तगड़ा शॉट और नज़ी से देखते हैं इस शॉट को लेकिन जो भी दर्चक हमारे इस मुकाबले को देखे रहे हैं दोस्तों मैच को फड़ा बड़ से लाइक करते जाए नए लोग जो भी आ रहे हैं आपको चैनल अच्छा लगए सब्सक्राइब भी कर देना इस ओवर के अगली गेंद एक सो चॉट पर तीन तेरा दशमल एक ओवर के बाद सूरिया अगली गेन का सामना करेंगे और यह स्कुएर आफ दिविकेट को ए रन मिलीगी ने बड़या फिल्डिग महाँ पर किये एक सो चॉट रन तीन विकेट के नुकसान पर भारत एस्ट पॉल यहां पर इन जो भी लोग इस मुकाबले को देख रहे हैं दोस्तों बहुत बहुत प्यार और धन्यवाद सभी दर्चकों का जिन लोग ने भी तक मैच को लाइक ने क्या लाइक करते जाएं नई लोग जो भी आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल अग यह कुमार यादो अगली गेन का सामना करने के लिए तयार एक और सिंगल स्क्वेर अप दे विकेट शॉट कहला है डीप पॉइंट पर किलाडी मौजूद एक सो पैंसट रन तीन विकेट के नुकसान पर भारत अस्ट्रेन गेन बाद आज पूरी तरीके से फेल होते हैं न 251 रन का टारगेट है रिशब पंद अगली गेन का सामना करेंगे यह अच्छा शॉट कमाल की टाइमिंग है कोई खिलाडी पीछे महजूद ने गेन को रोकने के लिए रिशब पंद के बल्ले से पहली बॉंडरी या खूबसूरे शॉट केला या ख्री गेन का सामना करेंगे रिशब पंद ओर की समपती डॉट बॉल के साथ 14 ओर 170 पे 3 14 ओर का खेल समपत हो चुका 170 रज तीन विकेट के रुकसान पर भार असूरे कुमार या दो 360 रन पे बल्ले बाजी कर रहे हैं अभी तक जो उन्होंने बल्ले बाजी की एक अमाल की बल्ले बाजी और 60 पर कलायो का इस्तिमाल किया सिंगल के साथ स्ट्राइक को रोटेट भी कर रहे है और हम बात कर रहे है भारतिय बल्ले बाजी के करमकी इसके बाद रिंकु सिंग और वाशिंग्टन सुंदर दो खिलाडी है तो ये कमाल की टाइमिंग है गोई चांस ने फिल्लर के पास बॉल्ड रिलान के पार चार रेल बेटरिंग स्वीप शॉट बहुत खूब सुीप शॉट केला ये ये देखिए खूब सुरब टाइमिंग बाई रिशाप पंद एक सो पचत्तर रन पे तीन है तीस रिगेन तिंगल मिलेगे पीछे खिलाड़ी तैनाथ है एक सो पचत्तर रन तब तो पहुझ गए बारते टीम स्वीप शॉट का अगर हम रिपले देखे तो ये देखे सूर्य कुमार यादो चौटीस गेंडों में 68 रन पे बल्ले बादी कर रहे और ये लीजिए ये है पावर सूर्य कुमार यादो की खड़े खड़े शॉट सीधा दर्चुकों में गेंड को बेजते हुए क्या बहतरी टामिंग है ये सूर्य कुमार यादो आज ये मुझे लग रहा है शतक के करीब बढ़ रहे तत्तर रन के उपर पहुंच चुके है काफी दूर भेज रहे गेंड को ये देखिए लेकर निचले इससे में जब गेंड लगती है तो बहुत दूर जाके गिरती है सूर्य अगली गेंड का सामना करने के लिए तयार एक और कावर ड्राइज सिंगल वहाँ पे दोड़के निकालेंगे और अभी देखिए यहाँ पे 15 ओर खतम होने जा रहे 183 रन तीन विकेट के निकसान पर भारत का स्कोर है तीरे दीरे दीरे वारते टीम जो आगे बढ़ रही है आखरी गेंड रिशप पन स्ट्राइक पर है पांच गेंड हो मैं दस प्रण पर रिशप बल्ले बाज़ करते हुए और किस समप्ती डॉट बॉल के साथ 15 और 183 पर तीन और ड्रिंग्स ब्रेक यहां पर हो चुका है और खुद रविंद्र जड़े जहां पर ड्रिंग्स यहां पर लेकर आचुके हैं लेकिन क्याप के बाहर भी इनके बाल में दर आ रहे है मुझे रिशप पन्त 183 पर तीन पंद्रावर के बाद सुर्य को मार्या दो पाचातार रंपे पॉंचुके है अविलिगेल बैक फुल पे गए यहां पर राल की बेंटी यहां पस्तान अगर तोड़ा सा उचाल देरे गेल को 183 रंपे तीन विकेड भारत का स्कोर है अगली गेंदेस ओर में सुर्या सामना करेंगे ओप्स्ट्रम के बाहर की गेंट उटा के मारा है पीचे फील्डर लेकिन उसके उपर से चे रिनों के लिए यह देखें भाई साब क्या कमार की टाइमिंग थी यह 189 पे 3 है इस ओर में चक्का मिल चुका है सुर्या कुमार यादो उगली इनका सामना अपर एस्टान अगर की ओ यह रिवर्सिप शॉट ओ यह भी गेंद गयाप में इस बार भी मौका नहीं भाई साब इस ओर में अभी तक अभी तक दस रन इस ओवर में आ चुके हैं दो गेंडे बचे इस ओवर में लेकिन क्या यहां पर बड़े शॉट के लिए जाएंगे सूरिया और ड्राइव सिंगल के साथ स्ट्राइक को रोटे भी कर रहे हैं दो सो इक्यावन रनों के टार्गेट का पीछा कर रहे हैं भारते टीम और तीन विक्ते गई है भारते टीम की रोही चर्मा विराट कुली और ये शेश्वी जैसवाल पूरे कुमार यादो जो की 86 रन पे पहुंच चुके है रिशव पन तीस ओवर की आकरी गेन का सामना करेंगे है उठाके मारा रिशव ने इस बार भी फील्डर के पॉल से दूर गेन चे रन के साथ ओवर की समाप्ती सोला ओवर दो सो बेतीन अब केवल 51 रनो का टारगेट का पीछा कर रहे है भारते टीम गेन बाज में परिवरताने पैट कमिन्स को बलाएगा गेन बाजी करने के लिए चार ओवर में तिरपन रन बहुत पी टाइविंग की हुए आज और सूरिय कुमार यादो स्ट्राइक पर अब 41 गेंदे 86 रन पे बलने बाजी कर रहे है यहाँ पे कवर ड्राइव बड़िया फील्ड इंग्लेन मैक्स उन्हाँ पे मौझूद अडलेड का मैदान है और जिस तरीके से दर्शक खचाकच इस मैदान में मौझूद है सूरिय कुमार यादो क्या इस मैदान में अपना शतक जड़ पाएंगे 14 रन दूर है अपने शतक से सूरिया और ये भी कवर ड्राइव ये भी गेंद फील्डर के हाथ में गई है लेकिन पैट कमिन जाने जाते विकेट टेकर गेंद बास तो इनके खिलाब थोड़ा सा संबल कर खेलना होगा दो गेंदे दो डॉट सूरिया और स्ट्राइक पट किया है ये अच्छा शॉट है पीछे खिलाडी एक ही रन से संतुष होना होगा दोसो एक रन तीन विकेट के नुकसान पर भारत लेकिन जो भी दर्शक हमेरे साथ जुड़ रहे हैं दोस्तों बहुत बहुत प्यार और धन्यवाद सभी दर्शकों का मुकाबले को पड़ा पड़ से लाइक करते जाए नए लोग जो भी आ रहे हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना अगली गेंदी सोवर की यहां पर उठा के मारने की कोशिश की उन्होंने उन्हों का इस्तमाल भी किया रिशप पन ने थोड़ा सा आगी भी आए थोड़ा सा एग्रेसिव बल्लेबाजी की सोच है रिशप कर रहे हैं भारते डियम यहां से मात्र पचास रन दूरे भारत अब जीद से पचास रनों की आवश्पता है रिशप पंदाड गेंदे सोला पे बल्लेबाजी कर रहे हैं यहां पे भी उठा के मारने की कोशिश जोरदार अपील है लेकिन लेक्स्टम के आर गेंद अमपाय गेंद बाजी बैट कमेंज के द्वारा सिंगल मिलेगी आखरी गेंद पर 17 वर की बाद 202 पे तीम हरत अब गेंद बाज में परिवर था नहीं मिचस टार का गए गेंद बाजी करने के लिए चार ओवर 49 पे इसकी भी धुड़ाय होगे पावर प्ले में रिशप पंदस गे इस ओवर की पहली गेंद ओई या अंदर की तरफ गेंद लाने की कोशिश कर रहे है तो हम लगाना चाहरे तेरे शपन पूरी तरीके से मिस कर गए गेंद को एक छोड़ पर पैट कमेंज से एक छोड़ पर मिचस टार्क डेथ ओवर में यह जो गेंद बाज है बहुत पूल अपन पनपन पूरा कर पाइंगे तur育 को मरी आदो फतासी रंप बले बाजी चर्ड़ जले भी तरीके से थेंद गेंद गोड़ फैन बाजी कर थेथ अन जे गेंद धिवर दो गई गेंद एकन गरें तur育 को मरी आदो क्लेद कर देक लिए कि आए गेम जाएगी स्क्वार लेक के उपर से च्छे ड़नों के लिए कि वर लेक के उपर से चक्का जड़ दिया यह देखिए सूर्य कुमार यादो जाने जाते अपने बहतरीन फ्लिक शॉट के लिए फील्डर था वहाँ पर लेकिन उसको कोई मौका ने वाँ कि देखिए एक शॉट दो सो नौ रन पे तीन विकेट चौती गेंड है सूरिया पैंतालीस गेंड़ में तिरानुए रन पे पहुंच चुक है एक से बढ़कर एक शॉट आज हमें देखनों के मिल रहे हैं और यह उठा के मारा है अब इस बार पीछे की तरफ गेंड गई फाइल लेके उपर से च्छे रनों के लिए पाईसा भी शॉट का कोई तोड नहीं शॉट पीज गेंड यहां पर डारी दी पैंट कमिस और मिचर स्टार्क ने लेकिन सूरिया ने इस गेंड को भेजा पीछे की तरफ वाइल लेके उपर से छे रनों के लिए और इनका फिए तरफ ज्यादा शॉट खेलते सूरिया और और करीब से देखते इस शॉट को अब स्कूर बोर्ड आप देख रहे हैं उसी दिशा में गेंड गही है दो सो पंद्रा रन पे तीन विकेट दो गेंड बचे इस ओवर में सूरिया और स्ट्राइक अलायो का इस्तेमाल किया सिंगल यहां पर मिलेगी और इस एक रन के साथ सूरिय कुमार यादो का शचकपूरा हो चुका है इमाल की बल्लेवाजी माटरी क्यावन गेंड में सो रन ग्यारा च्छकों की बरसाथ किये सूरिय कुमार यादो ने यहां मैच विनिंग पारी है आज सूर्य कुमार यादों ने खेली आखरी गेंद इस ओवर में 216 रन पे तीन विकेट रिशाफ पंड सामना करेंगे इस ओवर की आखरी गेंद का और यह सामने की तरफ हवाई फायर चके के साथ ओवर की सबापती होगी यह देखिए तोड़ी सी आगे लेंट यहां पे डाली और सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रनों के लिए और यह देखिए सूर्य कुमार यादों अभी तक जो इन्होंने पारी के लिए 11 चके अपने पारी में जड़े उन्होंने चतकी अपारी माच विलिंग पारी क्योंकि अब भारते टीम जीत के बहुत करीब बढ़ चुके 211 रनों के टार्गेट का पीछा करते है भारते टीम अब मातर 25 रनों के आउशकता है भारत के लिए ये देखिए सूर्य कुमार का वैगन वील है 47 गेंदे खेले उन्होंने 100 रन देखिए जो लाल रिकाब देख रहे हैं उनको मिस्टर 360 क्यों कहां जाता है या आप ये वैगन वील देखे पता चल जाएगा आपको क्योंकि हर दिशा में मैदान के हर हिस्से में इन्होंने शॉट मारे आज ये देखिए 43 गेंदे 100 रन की पारी सूर्य कुमारी आदो की 222 पे 38 और के बाद सूर्य कुमारी आदो के लिए इनका सामना करेंगे पैक कमेंस एक बार फिर से अटाकिंग के लिए राउंड डिविकेट गेंद बादी कर रहे हैं सूर्य के लिए कावर ड्राइव यहाँ पर फील्डर वहाँ पे मौजूद है और मिस्स फील्ड हुए मैक्सवेल से सिंगल दोड़ के निकाली एक रन वहाँ पे दोड़ के निकाले उन्होंने तेरा गेंदे 24 रन रिशाप पन धगली गेंद का सामना करेंगे अभी थक्तों उन्होंने काफी बड़िया बल्ले बादी की है और यहाँ पे उनसाइड पर रन मिलेगी नहीं दोस्तों एक क्या हो रनों का टार्गेट का पीछा करें बारती टीम और मातर 28 रनों क्या हो शक्त है बारती टीम के लिए दोस्तों यह वला 28 रन की दरकार बारती टीम के लिए रिशाप पन इस ओवर की अगली गेंद का सामना करेंगे और ये उठाके मारा है सामने की तरफ छे रनों के लिए जैसे उनके पाले में गेंद आई बहुत बैतरी शॉट मारा है छे रन यहां पे मिल गए रिशाप पंद के लिए 15 गेंदों में 30 रन पेवल ने बादी कर रहा है इस ओवर की चौटी गेंद पंदरा गेदों में 30 रन पे पहुंच गए रिशाप अंधल के आतों से कलायो का इस्तिमार किया स्क्वर लेक पर गेंज जा रही है सिंगल लेके स्ट्राइक को भी रोटेट किया है इन्होंने जो भी दर्शक इस मकाबले को देख रहे हैं दोस्तों बहुत बहुत प्यार और धन्यवाद सभी दर्शकों के लिए मैच को फड़ा फ़र से लाइक करते जाए नई लोग जो भी आ रहे हमारे साथ आपको चैनल अच्छा लगए सब्सक्राइब भी कर देना चलिए इस ओवर की पांची गेंज सूरिया तयार है एक सो एक रण पे बल्ले बाज़े कर रहे हैं आप सब के वार की गेंज बढ़या कट किया है और यहां पे मिस्पिंड दो रन की माग होगी कले दो रन दोड़के निकाले लेकिन इस ओवर की बात करें तो दस रन आगे इस ओवर में यह भी बढ़या ओर गया भारत के लिए पूरिया कुमार यादो का आज शब तक हमें देखने को मिला इस मकाबले में बहतरिन पारी के लिए आखरी गेंज का सामन क्या वाइड था यह देखना होगा कि क्या यह गेंड वाइड थी सुरिया ने इस गेंड को पीछे तो जाने दिया कि यह देखिए मुझे लगता यहां पर वाइड होगा यह क्योंकि कि यहां पर सुरिया नीचे जुग गए तो वाइड का कोई यहां पर चांस ही नहीं है 19 ओवर 232 रन तीन विकेट के नुकसान पर भारत रिशाप पन्सूला गेंड 31 रन पर वल्ले बाजु कर रहे है चले अगली गेंड अलक्यातों से यहां पर एक रन दोड के निकाली मात्र बीस रन दूर भारते टीम अप जीत से केवल 20 रनों क्यावशकता है 215 रनों के टार्गिट का पीछा कर रहे है वारते टीम सूर्य कुमार यादो आज विस्वोटक पारी उनकी तरफ से में देखने मिली शतक जड़ दिया सूर्य कुमार यादो ने चले मिचस टार्ग अगली गेंड यहां पे डालेंगे सूर्य कुमार यादो के लिए उठा के मारा है कद्वों का इस्तमाल कर रहे है पहर बरसा दिया सूर्य कुमार यादो का तुफान इस मैदान में आ गया और इस तुफान में आस्ट्रेलिया की टीम पूरी तरीके से उद्वस्त हो चुकी है यह देखिए एक से बढ़कर एक शॉट आज हमने देखे सूर्य के बल्ले से तो मिचे स्टार कुदी इन्होंने पेल दिया है 149 रन पे तीन विकेड एक शक्का इस ओवर में सूर्य अगली इनका सामना करने के लिए तयार क्या किस लेंद का इस्तमाल करेंगे कट किया है फील्डर ने बढ़िया फील्डिंग की वहाँ पर 19.3 वर 249 रन पे तीन है केवल 15 रनों क्या हो शक्ता है भारती डीम के लिए सूर्य कुमार यादव अगली गेंद आफस्टम के बाहर कट किया है हवामे गेंद बांडरी लाइन के पार वन बांड चोका याद जबर्दस शॉट केला है यह रेके चोटी गेंद आफस्टम के मार मिचे स्टार की बहुत पावर्फुल शॉट और वन बांड चोका हलका सा बाउन रिलान के पीछे गेंद गिरियो वरना यहाँ पर भी चोका मिलता चुका मिलता सूर्य कुमार यह रेके आफस्टम के बार की गेंद थी बहुत पावर्फुल कट और गेंज जो गई है पॉइंट के उपर से गई है चार रनों के लिए सूर्य अंगली गेंद का सामना करने के लिए तयार एक बार फिर से यहाँ पर विकेट कीपर के उपर से मारनी कोशिश कर रहे थे मिस कर गए इस गेंद को आखरी गेंद दो सो तिराली से रन पर तीन विकेट भारत का स्कूर है वन डे इंटरनाशनल मैच लेकिन आज बीसी ओवर में मैच को कतम करेंगे बड़ा शॉट एक और बड़ी हिट सूर्य कुमार यादों की बीस ओवर दो सो उचास पे तीन भारत ओवर की समाबती है अब केवल चार रन दूर भारती टीम केवल चार रन दूर अपनी जीत से भारत अगली ओवर पैट कमिस लेकर आ चुक है रिशप पन 17 गेंडे 32 रन पे पहुंच चुक है केवल एक चोका सभी खिलाडी सरकल के अंदर और यहाँ पे स्विंग अनमेज बड़ा शॉट लगाने की कोशिश कर रहे थे तबी खिलाडी सरकल के अंदर आ चुके दोस्तो और रिशप पन जोए बड़े शॉट के लिए तयार है केवल चार रन दूर भारत टीम सारी तीन रन दूर है भारत अपनी जीत से रिशप पन चले तयार हो जाए विनिंग शॉट के लिए अपस्टन के बार की गेम स्विंग अनमिस वाइड होगा यह यहाँ पर एक और एक्स्टार रन भारत के खाते में स्कोर लेवल हो चुका है अब केवल एक रन दूर भारत टीम केवल एक रन की आवश्यकता है तयार हो जाए भाई साहब यह है विनिंग शॉट उठा के मारा रिशप पन ने जड़ दिया चका और चके के साथ भारत ने मकावली को जीत लिया है बहुत बड़ी जीत भारते टीम की इंडिया विन बाई सेवन विकेट बहुत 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 सभी दर्शपों का